नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की सातवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक GYAN SAGAR के पाठ 19 गणेशोत्सव के ABHYAS KE PRASHAN करेंगे। इस पाठ का अध्ययन हम अपनी पिछली वीडियो में कर चुके हैं। यदि किसी बच्चे ने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख लें ताकि आपको ये प्रश्न जो हैं अच्छे से समझ में आ जाएं। और आपको यह वीडियो कैसा लगा इस, इसके लिए आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आइए इस पाठ के ABHYAS KE PRASHAN शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पाठ में से, गणेश चतुर्थी को अन्य किस नाम से पुकारा जाता है? तो इसका उत्तर है गणेश चतुर्थी को विनायक चतुर्थी के नाम से भी पुकारा जाता है। गणेश जी को का अन्य नाम क्या है? एक विनायक भी है, इसलिए गणेश चतुर्थी को विनायक चतुर्थी के नाम से भी पुकारा जाता है। अगला प्रश्न, गणपति को किसका देवता माना गया है? प्रत्येक कार्य से पहले उनका पूजन क्यों किया जाता है? तो उत्तर देखते हैं, गणपति को विघ्ननाशक बुद्धिदाता माना गया है। कोई भी कार्य ठीक से पूरा हो इसलिए हर कार्य के प्रारंभ में गणपति का पूजन किया जाता है। तो कहने का अर्थ यह है कि गणपति जी को विघ्ननाशक यानी विघ्नों को, बाधाओं को, मुश्किलों को दूर करने वाला, उनका नाश करने वाला कहा गया है और उन्हें बुद्धि का देवता भी माना गया है। और कोई भी कार्य ठीक से पूरा हो, उसमें कोई भी बाधा या अड़चन ना हो, इसलिए किसी भी कार्य के प्रारंभ में गणपति जी का पहले पूजन किया जाता है। अगला प्रश्न, कार्तिकेय ने पृथ्वी की परिक्रमा की थी लेकिन मोदक गणेश जी को मिला क्यों? तो उत्तर देखते हैं, कार्तिकेय ने पृथ्वी की परिक्रमा की थी लेकिन गणेश जी ने अपने माता-पिता की ही बड़ी श्रद्धा और भक्ति भाव से परिक्रमा की थी। और माता-पिता सारी पृथ्वी से भी महान होते हैं, इसलिए मोदक गणेश जी को मिला। कि कार्तिकेय जी ने तो पूरी पृथ्वी की परिक्रमा करके वो वापस आए, लेकिन गणेश जी ने वहीं पर अपने माता-पिता की ही परिक्रमा की, क्योंकि माता-पिता जो हैं सारी पृथ्वी से भी महान होते हैं, इसलिए मोदक जो है गणेश जी को दिया गया, उन्हें ही मिला। अगला प्रश्न, रामा या बालू कौन होते हैं? गणेशोत्सव के दिनों में ये क्या काम करते हैं? तो इसका उत्तर है, रामा या बालू मुंबई में घरों में काम करने वाले लोग होते हैं। गणेशोत्सव के दिनों में वे घर-घर नाचने आते हैं और यह सिलसिला अनंत चतुर्दशी यानी कि गणपति विसर्जन के दिन तक चलता है। अगला प्रश्न, जो गणपति का विसर्जन करने नहीं जाते, वे क्या करते हैं? तो इसका उत्तर है, जो लोग स्वयं किसी कारणवश विसर्जन के लिए नहीं जा सकते, वे सार्वजनिक गणेशोत्सव की बड़ी मूर्ति के साथ अपने घर की छोटी मूर्ति रख देते हैं। सार्वजनिक गणेशोत्सव यानी कि जहाँ पर एक मोहल्ले के जो लोग हैं इकट्ठे मिलकर जो गणपति का त्यौहार मनाते हैं, इकट्ठे मिलकर वे गणेश जी की मूर्ति लाते हैं। मतलब सारा कार्य जो एक साथ मिलकर वे करते हैं और वे अपने घर की छोटी मूर्ति उस बड़ी मूर्ति के साथ रख देते हैं और इन्हीं बड़ी मूर्तियों के साथ छोटी छोटी मूर्तियों का भी विसर्जन हो जाता है। हमारा जो अगला प्रश्न है वह है प्रश्न नंबर छः। पाठ के आधार पर नीचे कुछ कथन दिए गए हैं। सही कथनों के सामने सही का और गलत कथनों के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। गलत कथन को सही करके दोबारा अपनी कॉपी पर लिखिए आप। तो देखते हैं, गणेश चतुर्थी के दिन गणपति की मूर्ति को घर लाकर उसकी पूजा की जाती है। तो इसका क्या आएगा? सही, कि गणेश चतुर्थी के दिन गणपति की मूर्ति को घर लाकर उनकी पूजा की जाती है। आगे है, इस अवसर पर विशेष रूप से खीर तैयार की जाती है। तो ये कथन जो है ये गलत है। तो इसमें क्या आएगा कि इस अवसर पर विशेष रूप से खीर की जगह क्या आएगा? मोदक तैयार किए जाते हैं। अगला, तिलक के ज़माने से गणेशोत्सव को सार्वजनिक रूप से मनाने की प्रथा शुरू हुई। जो बाल गंगाधर तिलक थे, यहाँ पर तिलक का अर्थ है बाल गंगाधर तिलक जी के लिए लिया गया है कि उनके ज़माने से, उनके समय से गणेशोत्सव को सार्वजनिक रूप से मनाने की प्रथा शुरू हुई। तो इसका क्या आएगा? सही आएगा। अगला देखते हैं, गणपति शैव परिवार का एक प्रमुख देवता है। ये बिल्कुल सही है कि गणपति जो है शैव परिवार यानी कि शिव परिवार का एक प्रमुख देवता है। शहर में गणेशोत्सव 20 दिन तक चलता है। तो इसका क्या आएगा? गलत, क्योंकि 20 दिन तक नहीं, 10 दिन तक चलता है। अनंत चतुर्दशी को गणपति विसर्जन की तैयारियाँ शुरू होती हैं। तो इसका क्या आएगा आंसर? सही। ये कथन भी बिल्कुल सही है। गणपति की पूजा केवल महाराष्ट्र में ही की जाती है। तो इसका क्या आएगा? गलत। गणपति की पूजा जो है अब पूरे भारत में की जाती है।
आगे बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वे बातचीत से संबंधित है। गणपति और कार्तिकेय का वाहन क्या है? तो ये तो आप सभी को पता होगा। गणपति का वाहन मूसक यानी कि चूहा और कार्तिकेय का वाहन मयूर यानी कि मोर है। अगला प्रश्न, गणपति की खूबसूरत मूर्तियाँ किन कारीगरों द्वारा बनाई गई? तो इसका उत्तर है गणपति की खूबसूरत मूर्तियाँ महाराष्ट्र के पेन नाम की जगह के कारीगरों द्वारा बनाई गई। अगला प्रश्न, गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा नहीं देखना चाहिए, इसके पीछे किस पौराणिक कथा का उल्लेख किया गया है? तो इसका उत्तर है गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा नहीं देखना चाहिए, इसके पीछे एक पौराणिक कथा है जिसमें गणपति चूहे पर सवार होकर जल्दबाजी में कहीं जा रहे थे और हड़बड़ाहट में वे नीचे गिर गए। यह देखकर चंद्रमा को हँसी आ गई। गण गणपति जी इस बात पर चिढ़ गए और उन्होंने चंद्रमा को श्राप दिया कि गणेश चतुर्थी के दिन जो भी तुम्हारी सूरत देखेगा उस पर चोरी का आरोप लगेगा। अगला प्रश्न, गणपति का विसर्जन किस प्रकार किया जाता है? तो इसका उत्तर है गणपति का विसर्जन अनंत चतुर्दशी के दिन पूरे हर्षोल्लास के साथ किया जाता है। इस दिन जुलूस निकाला जाता है। जुलूस में लेजियम बजाने वालों और भजन कीर्तन करने वालों के दल होते हैं। अन्य लोग भी गीत बजाते चलते हैं। गुलाल भी उड़ाया जाता है और गणपति बप्पा मोरया पुढच्या वर्षी लवकर या के नारे लगाए जाते हैं कि गणपति बाप्पा मोरया पुढच्या वर्षी लवकर या का अर्थ है कि अगले बरस तुम जल्दी आना, कि अगले साल भी तुम जल्दी से हमारे यहाँ घर आना। आगे बढ़ते हैं। हमारा जो अगला प्रश्न है अनुमान और कल्पना से संबंधित है। आप गणेश चतुर्थी का त्यौहार कैसे मनाना चाहेंगे? तो इसका उत्तर है मैं गणेश चतुर्थी का त्यौहार अपने परिवार व मित्रों के साथ धूमधाम से मनाना चाहूँगी और साथ ही पौराणिक कथाओं के नाटक मंचन की भी व्यवस्था करूँगी, जिसमें इस त्यौहार से संबंधित पौराणिक कथाओं का वर्णन किया जाए। अगला प्रश्न, किसी तरह की हानि होने के डर से बच्चों को सरल काम दे दिए जाते हैं। दीपावली के अवसर पर बच्चों को कौन-कौन से काम दिए जा सकते हैं? तो इसका उत्तर है दीपावली के अवसर पर बच्चों को अपनी पसंद की रंगोली बनाने का काम दिया जा सकता है। सूती कपड़े पहनने और पटाखे न जलाने का निर्देश दिया जा सकता है। इसके अतिरिक्त घर की साफ सफाई का कार्य भी दिया जा सकता है कि बच्चों को ये निम्न कार्य दिए जा सकते हैं दीपावली के त्यौहार के दिन। तो बच्चों, इस पाठ के भाषा की बात और जीवन मूल्य से संबंधित प्रश्न जो हैं वो हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।